नमस्कार दोस्तों आज हम लोग Bromine Gas Leak जैसा आपने सुना होगा भात वरष में एक कमपणी में Bromine Gas का Leak हो गया तो ये Gas बेहदी विशाक्त है यानि इसके सांस में आने से आपको तक्लीफ हो सकती है खांसी हो सकती है सिरदर्द हो सकता है मून आख में जलन हो सकती है चक्कर आते हैं और आखों से पानी भी निकलने लगेगा दोस्तों यह जो गैस है यह highly toxic गैस के रूप से भी जानी जाती है इसके आने से अगर यह environment में फैल रही है तो आपको अपने आपको इससे बचाने के लिए जिस भी direction से यह गैस फैल रही ह है उससे 90 degree पर भागना है क्योंकि यह गैस के आपके शरीर पर आने से पेट खराब हो सकता है पाचन तंत्र में जलन हो सकती है श्वसन तंत्र में जलन हो सकती है और liver और kidney को भी नुकसान पहुँच सकता है जिहां दोस्तों यह आपके शरीर पर बेहदी खतरनाक effect डाल सकती यह गैस आप जैसा की देख रहे हैं औरेंज कलर की होती है अगर अपना कोई भाई इसके कॉंटेक्ट में आ जाता है तो उसे खुली हवा में लेकर के जाना चाहिए और अगर सांस नहीं आ रही है तो artificial respiration देना चाहिए यानि की CPR अगर आप CPR देने में महारत हासिल है तो ही आ otherwise इसका reverse effect भी हो सकता है और उसको problem भी हो सकती है आपके CPR देने से दोस्तों अगर इस तरह से कभी भी कुछ हो जाता है और आदने बेहोश हो जाता है तो उसे कुछ भी खाने या पीने के लिए मत दीजिए हो सकता है आप उसके लिए कुछ अच्छा करना चाह रहे हो लेकिन उसके लिए भाग खराब हो जाए उसके कपड़ों को हमेशा दीला कर देना चाहिए ताकि उसको सांस लेने में आसानी हो सके और अगर वह बेहोश है तो थोड़ा थोड़ा पानी का छिट्टा उसकी आँख पे मारने से या उसके मुह पे मारने से उसको problem में आसानी से सांस लेने में और वापस आने में मदद मिलेगी इसके अलावा अगर कोई आदमी contact lens लगाता है तो उसके वो contact lens निकाल दीजिए कम से कम 15 मिनट तक अपने शरीर को धोई गये अगर आप उसको contact में आ गये है या आपके शरीर के उपर वो गिर गया है आपका जो भी area है उस area में जो भी safety shower है वहाँ पर जाकरके अपनी आखों में अगर contact हुआ है तो उसको अच्छे से दोना चाहिए अगर आपको exposure हो रहा है तो उसको अच्छी तरह से दोना चाहिए और अपनी शरीर को भी दोना चाहिए दोस्तों अपना और अपनी टीम का ध्यान रखें हमेशा सतर कर लिए हमारे चैनल के साथ जुड़े रहने के लिए आप इस वीडियो में जुल चैनल है उसको सब्सक्राइब कर लीजे ताकि हम आपके साथ इस तरह की और बातिस मिलकर सांझा कर सकें दोस्तों हमारे चैनल को support करने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद झाल